हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो सारे सारे? आई होप सब बढ़िया होंगे। सो फाइनली जैसे कि तुम जानते हो वापस से raiden shogun का रीरन होने वाला है एंड बहुत लोगों की डिमांड थी कि उनको एक guide वीडियो चाहिए अबाउट द raiden shogun, वो भी अपडेटेड। तो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उन लोगों के लिए एंड इसमें मैं बात करूंगा raiden shogun के बारे में, उसके वेपन्स, उसके artifacts, वो कैसे काम करती है, सी जीरो में कितनी अच्छी है, F2P बिल्ड्स वगैरह, टीम कॉम एंड ऑल, सब कुछ, एग्रीवेट के साथ क्या कैसी है, वो हाइपर ब्लूम के साथ कैसी है, तो वो सब मैं इस वाली वीडियो में बात करूंगा। तो वीडियो को एंड तक देखना और अगर आप नए हो तो make sure you like and subscribe because मैं ये सब वीडियोस बनाता रहता हूँ about the builds and review. And जब से raiden shogun का डेब्यू है तब से मैं raiden shogun को इस्तेमाल कर रहा हूँ एज ए F2P प्लेयर। तो मैं इस वीडियो में अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी बताऊंगा कि raiden shogun as a F2P player कैसी है कैरेक्टर। तो let's jump into it and talk about how to build raiden shogun. तो सबसे पहले बात करेंगे raiden shogun के टैलेंट्स के बारे में कि ये कैसे काम करती है। सबसे पहले बात करते हैं नॉर्मल अटैक्स की। तो नॉर्मल अटैक्स पांच बार ये हिट करती है, इसका ना ही लिंक है स्किल से ना ही अल्टीमेट से, तो ये सेपरेट है। आप इसको चाहो तो लेवल अप कर सकते हो, वरना चाहो तो छोड़ सकते हो। इसका जो स्टेमिना कॉस्ट है 25 का है और इसमें स्केलिंग आप देख सकते हो। एंड आप बात करते हैं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज की और वो है स्किल, क्योंकि स्किल इसकी है टीम सपोर्टिव और इसके लिए भी बहुत जरूरी है क्योंकि इसमें मिलता है एलिमेंट बर्स्ट डैमेज बोनस जो कि एनर्जी के बेसिस पे, एंड इसका ड्यूरेशन 25 है। इसका डैमेज कुछ हाई तो नहीं है मगर रिएक्शंस करने के लिए काफी अच्छा है। ये आई बनी आती है करेक्टर के ऊपर और जिसको भी आप हिट करते हो उस पर इलेक्ट्रो डैमेज होता है। तो जैसे कि तुम इसमें पढ़ सकते हो, इसमें लिखा हुआ है कि जिस करेक्टर के ऊपर आई बनी आती है उसका जो एलिमेंट बर्स्ट डैमेज है वो इंक्रीज होता है on the base of the energy cost. So जो आई की ड्यूरेशन है वो 25 सेकंड्स है एंड इसके टैलेंट लेवल के बेसिस पे आपको बोनस मिलता है। सो, इसका बफ डिपेंड करता है raiden shogun के टैलेंट पे कि आपने इसका टैलेंट कितना लेवल अप कर रखा है, प्लस जो आपका कैरेक्टर है उसकी बर्स्ट कॉस्ट की एनर्जी कितनी है। सो एग्जांपल के तौर पे अगर किसी की 40 है तो आपको 12% मिलेगा टैलेंट लेवल 9 पे। तो ये आप कैलकुलेट कर सकते हो, मैंने तो कैलकुलेट किया नहीं है, तो आप खुद से कर सकते हो और फाइंड आउट कर सकते हो कि कितना मिलेगा आपको। तो ये है टीम सपोर्ट के लिए। सो अब बात करते हैं raiden shogun के अल्टीमेट की, जो कि मेन सोर्स ऑफ डैमेज है, जहां से raiden का मोस्टली डैमेज आता है। प्लस ये टीम सपोर्टिव भी है बिकॉज इसमें पार्टिकल्स जो मिलते हैं वो डिस्ट्रीब्यूट होते हैं टीम में। एंड इसको यूज करने से पहले आपको अपने बाकी टीम मेंबर्स की अल्टीमेट यूज करनी पड़ती है बिकॉज तभी आपको स्टैक्स मिलते हैं, प्लस तभी आपको बोनस मिलता है। उसके बाद आपको ये यूज करनी पड़ती है। तो जैसे आप यूज करोगे पहला जो स्लैश डैमेज होता है उसकी वैल्यू यहाँ पे मिलेगी आपको। उसके बाद आप normal and charge attack hits करोगे तो उसकी वैल्यू होगी। तो सारे के सारे डैमेज आपके इलेक्ट्रो डैमेज होते हैं। उसी के साथ साथ इसकी बर्स्ट कॉस्ट 90 है, जिस वजह से इसको हाई एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। प्लस इसका ड्यूरेशन जो है वो सिर्फ सात सेकंड्स के लिए होता है एंड जो इसका एनर्जी रेस्टोरेशन है वो 2.5 है। तो मैक्सिमम स्टैक्स पाने के लिए और मैक्सिमम आउटकम लेने के लिए आपको वो कैरेक्टर्स यूज करने पड़ेंगे जिनका बर्स्ट कॉस्ट हाई है, लाइक 70, 80 और 60, ताकि आपका जो सर्कल है raiden के बैक का वो पूरा फिल हो सके। उसके बाद आपको raiden की अल्टीमेट मारनी है इन दी एंड। तो उसका पहले पैसेज में लिखा हुआ है कि पार्टी मेंबर्स जो गेन करेगा एलिमेंटल और और पार्टिकल्स, तो उसका बिहाइंड द बैक जो चक्रा होता है उसमें टू रिजॉल्व स्टैक्स गेन होगा।
every three seconds. And बात करूं सेकंड पैसिव की तो पूरा का पूरा फोकस किया एनर्जी रिचार्ज पे। एनर्जी रिचार्ज पे इसको मिलता है एलिमेंट डैमेज बोनस, प्लस ये जो एनर्जी रिस्टोर करती है टीम के लिए अपनी अल्टीमेट में, वो भी डिपेंड करता है इसी पे। तो because of the second passive Raiden Shogun and इसकी अल्टीमेट कॉस्ट, इसलिए raiden shogun के लिए फर्स्ट प्रायोरिटी हमेशा एनर्जी रिचार्ज है। मगर इसका मतलब ये नहीं कि ये पूरा का पूरा एनर्जी पे build करना है इसे। Crit rate, crit damage and attack percent भी उतना ही जरूरी है जितना energy recharge. So you can play Raiden Shogun as a main DPS और as a support according to your choice. और एक और बात थी जो मुझे कवर करनी थी कि ये वीडियो के साथ काम नहीं करती। I don't know why Shinjo के साथ काम करती है बट वीडियो के साथ काम नहीं करती। उसकी अल्ट के बाद ये ट्रिगर नहीं कर पाती क्योंकि शायद इसका बर्स्ट कॉस्ट नॉर्मल अटैक्स में काउंट नहीं होता, that's why, but I don't know what is happening. So ये काम नहीं करता उसके साथ। तो now we gonna talk about the build artifact set bonus. तो ये सिग्नेचर सेट समझ लो क्योंकि ये बिल्कुल परफेक्टली सूट करता है raiden को एंड सपोर्ट करता है उसको। प्लस इसमें मिलता है twenty percent energy recharge two piece set bonus से, एंड फोर पीस से आपको एनर्जी के बेसिस पे मिलता है element burst damage bonus. Seventy five percent आप बोनस इस तरीके से ऑब्टेन कर सकते हो। तो यही है इसका सिग्नेचर सेट। ऑल्टरनेटिव के तौर पे if you are beginner you can use a two two set bonus, you can use two piece attack and two piece energy और इलेक्ट्रो, आप वो सब इस्तेमाल कर सकते हो। बट अ परफेक्ट सेट यही एक सेट है, इसके सिवा और कुछ भी नहीं है जो कि raiden के लिए बिल्कुल बेस्ट सेट हो। तो now we gonna talk about sands goblet circlet में क्या जाएगा। सैंड्स में जाएगा energy recharge because because of the high burst cost energy and the second passive. उसको ध्यान में रखते हुए हमें एनर्जी रिचार्ज यूज करनी है क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारी रोटेशन खराब हो या फिर रोटेशन हो ही ना पाए। सो, इसलिए हमें एनर्जी यहाँ पे चाहिए ही चाहिए। अब परफेक्ट एनर्जी अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं बोलूंगा it's two thirty with the two fifty around, two thirty for the thirty percent extra because of the team और इसके खुद के लिए, ताकि अप टू टाइम आपको बर्स्ट मिले। Two thirty is really good, मगर two fifty is really safe side. वहां पे आपको एक स्मूथली रोटेशन मिलेगी जिस वजह से आपके काम काफी आसान हो जाएंगे, बिलीव मी। तो that's why वो नंबर पाने के लिए आपको यहाँ पे एनर्जी रिचार्ज यूज करना ही पड़ेगा। बात करते हैं गॉबलेट में, तो ये डिपेंड करता है पूरा का पूरा आपके पीस के ऊपर। अगर आपके पास एक इलेक्ट्रो गॉबलेट है जिसका सीबी बहुत ज्यादा अच्छा है, वो आप इस्तेमाल कर सकते हो, और you can use attack percent. It's depend on the weapon also and the team support also. अगर आप टीम में कोई ऐसा कैरेक्टर इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि अटैक बफ देता है, लाइक बैनेट को जो सारा, तो आप यहाँ पे इलेक्ट्रो डाल सकते हो। या फिर आप इसका सिग्नेचर वेपन यूज कर रहे हो तो उस केस में आपको एनर्जी पे फोकस करना है, because energy के बेसिस पे आपका अटैक बूस्ट होता है, तो यहाँ पे आप इलेक्ट्रो डाल सकते हो because of the signature weapon. तो बात करते हैं सर्कुलेट की, तो सर्कुलेट में जाएगा क्रिट रेट या क्रिट डैमेज अपने रेशियो को बैलेंस करने के लिए। अगर एग्जाम्पल रेशियो की बात करूं तो you can give 55 crit rate plus 150 crit damage with 250 energy recharge is really good. अगर बात करूं अटैक की तो something 1800 between 2000 is really good, because Raiden Shogun energy के साथ साथ क्रिट रेट और क्रिट डैमेज भी इस्तेमाल करती है, तो यहाँ पे आपको अपना रेशियो बैलेंस करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपके पास जो बढ़िया पीस हो क्रिट रेट या क्रिट डैमेज का, आप वो इस्तेमाल कर सकते हो। बात करूं सबस्टेट्स प्रायोरिटी की, तो सबसे पहले आता है energy recharge and crit rate, crit damage और अटैक परसेंट। सो अब बात करते हैं एग्रीवेट डैमेज की और हाइपर ब्लूम की। तो हाइपर ब्लूम के लिए आपको पूरा का पूरा ईएम पे build करना पड़ेगा, 90 करना पड़ेगा इसका level, character level, weapon EM और artifacts EM EM EM. You can use four piece gilded dreams और you can use flower of paradise. So आप ये दो ऑप्शन यूज कर सकते हो हाइपर ब्लूम के लिए, पूरा ईएम build करना पड़ेगा, बट मैं रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि वो बहुत ही बेकार आइडिया है। इसमें आपका raiden का डैमेज तो लो होगा ही होगा, प्लस एनर्जी टीम सपोर्ट जो एनर्जी का काम करती थी वो भी नहीं कर पाएगी है। So it's up to you what you want. And रही बात एग्रीवेट की, तो आप एग्रीवेट इस्तेमाल कर सकते हो। एग्रीवेट के लिए थोड़ा बहुत ईएम चाहिए होगा जो कि आप टीम सपोर्ट से कैरी कर सकते हो इसके लिए, और सब स्टेट्स में ढूंढ सकते हो, दैट्स इट. मैं एग्रीवेट के लिए कोई रिकमेंड नहीं करता कि आप सैंड्स में ईएम लगाओ या गॉबलेट में ईएम लगाओ, उसकी जरूरत नहीं है। आपको थोड़ा बहुत ईएम मिल सकता है सब स्टेट से, तो वो बढ़िया रहेगा। बाकी आप टीम से भी कैरी कर सकते हो। तो इन द एंड मैं बस यही बोलूंगा कि depend on the piece value and the team support कि आप इस्तेमाल क्या कर रहे हो, उसके बेसिस पे आपको अटैक और इलेक्ट्रो में चूज करना है। तो आई होप तुम्हें सब कुछ समझ में आ गया होगा अबाउट द artifacts. मैंने सब कुछ डिटेल में बता दिया है। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन होता है तो you can ask me in comment section और you can ask me in Discord. तो artifacts के बारे में बस इतना ही था। अब बात करते हैं वेपन्स की। There is a lot of weapons जो कि raiden shogun इस्तेमाल कर सकती है, बट एक फ्री टू प्ले ऑप्शन है जो कि बेस्ट है और वो ये है the catch are five. इसको पाने के लिए आपको फिशिंग करनी पड़ती है और फिर इसे शॉप से परचेज करना पड़ता है और इसको रिफाइनमेंट फाइव करना पड़ता है, बिकॉज इसका मैक्सिमम डैमेज जो है वो इसके पैसिव से आता है और एनर्जी रिचार्ज पे बेस है जो कि एनर्जी रिचार्ज raiden को चाहिए होता है। बात करूं सम अदर ऑप्शंस की, अगर आपके पास कोई फाइव स्टार है जैसे कि स्काईवर्ड स्पाइन और स्टाफ ऑफ होमा, तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो अगर आपके पास दोनों वेपन है तो मैं बोलूंगा आप स्काईवर्ड स्पाइन raiden पे इस्तेमाल कर लो और कैच वेपन इस्तेमाल कर लो अपने शैंगलिंग पे। अगर आपकी एनर्जी रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं हो रखी देन यूज कैच वेपन। बात करूं स्टाफ ऑफ होमा की, तो स्टाफ ऑफ होमा सबसे बेस्ट है। अगर आपने अपनी एनर्जी फुलफिल कर रखी है तो staff of Homa is really good and you can use some other options like primordial jade spear. अगर वेव का फिन है आपके पास तो वो भी काफी अमेजिंग ऑप्शन है। और you can use death match BP weapon. अगर आप एक अर्ली स्टेज प्लेयर हो, अगर आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है तो I recommend go with the Favonius Lance because of the high base attack and thirty percent energy recharge and the passive which help you a lot. In case if you don't have Favonius Lance and catch weapon, अगर आप फार्म कर रहे हो उस पीरियड ऑफ टाइम में आप प्रोटोटाइप स्टार ग्लिटर भी इस्तेमाल कर सकते हो। एंड बात करूं बेस्ट इन स्लॉट की, तो बेस्ट इन स्लॉट में ऑफकोर्स raiden का सिग्नेचर वेपन आता है बिकॉज वो पूरा इसको सपोर्ट करता है। अगर मैं बात करूं raiden के वेपन रैंक्स की, तो सबसे पहले इसका सिग्नेचर वेपन आता है, उसके बाद you can use any other five star and best four star in slot वो है कैच वेपन। सो अब बात करते हैं कॉन्स्टेलेशन की, जिस वजह से बहुत लोग परेशान हैं, वो पूछते रहते हैं क्या उनको निकालना चाहिए कि नहीं निकालना चाहिए। तो मेरे भाई अगर आप एक F2P प्लेयर हो तो कॉन्स्टेलेशन निकालने की जरूरत नहीं है। Raiden Shogun already C zero में ऑलरेडी अमेजिंग है, टू गुड करेक्टर है, आपको कॉन्स्टेलेशन की कोई जरूरत नहीं है। But still if you want to improve your Raiden Shogun तो आप सी टू के लिए जा सकते हो। सी टू आपका डैमेज इंक्रीज करेगा, जिस वजह से आपको एक डीपीएस नेक्स्ट लेवल की परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। बात करते हैं सी वन की, तो सी वन में जो उसका चाकरा है वो जल्दी रिफिल होता है, जो इलेक्ट्रो कैरेक्टर्स है उनसे ज्यादा जल्दी होता है और जो बाकी अदर एलिमेंट के होंगे उनसे ट्वेंटी परसेंट होता है। इसमें एटी परसेंट इलेक्ट्रो से होता है। सी थ्री में लेवल इंक्रीज है अल्टीमेट का। C four it's a team supportive, जैसे इसकी अल्टीमेट खत्म होती है all party members gain thirty percent attack bonus for the ten seconds.
C five level increase है आई एबिलिटी की। सी सिक्स में जैसी raiden shogun अपनी अल्टीमेट यूज करती है, बाकी अदर पार्टी मेंबर्स का जो बर्स्ट कूल डाउन होता है वो डिक्रीज हो रहा होता है। बस यही है और कुछ खास नहीं है। तो ये था कॉन्स्टेलेशन के बारे में जो कि सिंपल एंड स्ट्रेट थे, मैंने तुम लोगों को समझा दिया है। फिर भी कोई सवाल होता है तो you can ask me in comment section. अब बात करते हैं कैरेक्टर लेवल की। तो यस, आपको raiden को 90 करना पड़ेगा बिकॉज आप इसके साथ रिएक्शन वगैरह भी करते हो, और अगर आप एग्रीवेट करते हो, हाइपर ब्लूम करते हो तो, तो 90 करना ही पड़ेगा। और इसको 80 प्लस करना बहुत जरूरी है बिकॉज ये एनर्जी रिचार्ज प्रोवाइड करती है 32%, जो कि आपके लिए बहुत जरूरी है। तो ये था raiden shogun को कैसे build करना है और वो किस तरीके से काम करती है। अब बात करते हैं टीम कॉम की। So there is a lot of team comps जो कि आप raiden के साथ इस्तेमाल कर सकते हो। You can use 2 dendro and 2 electro, and you can use Raiden national जो कि बहुत ज्यादा ब्रोकन है, and you can use Raiden hyper carry. आप ये टीम भी इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपके पास कजुआ नहीं है तो। And you can use a double dendro and 1 hydro, and you can also use double hydro with Raiden Shogun. You can use this team also. यहाँ पे मेरे पास यूला नहीं है, but if you have Eula you can use this team. तो ये थी कुछ टीम्स जो कि मैंने तुम लोगों को बता दिया। अब वक्त है शोकेस करने का, तो let's jump into it. I am using cash weapon R five with my 51, 165, 260 energy recharge.
बस इन द एंड में बस ये बोलूंगा कि I love raiden shogun, ये काफ़ी अमेजिंग करेक्टर है। जब मैंने इसको पुल किया तब से लेके अब तक मैं रिग्रेट नहीं कर रहा हूँ फील, और इसको build करना काफ़ी ईजी था मेरे लिए, और इसके साथ खेलना बहुत फन भी है, प्लस इसके साथ मल्टीपल टीम कॉम्स है तो बहुत अच्छा लगता है। और इसने मेरी स्पायरल अबिस में बहुत हेल्प करी है, बहुत हेल्प करी है। तो टू बी ऑनेस्ट अगर आप भी चाहते हो बिस वगैरह करना, so this character can change the game for your account. And या थिंक अबाउट इट, इसको मिस करना ना करना, पुल करना कि नहीं करना है, ये तुम्हारी मर्जी है। बट मेरा रिव्यू यही है कि this character really deserving in F2P accounts. So I hope तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो drop a like and subscribe. मैं मिलूंगा अपनी लाइव स्ट्रीम में, तब तक के लिए bye, take care, love you and peace.